अलो फ्रेंड्स वेल्कम टो माई टूब चैनल एसके जी समाने गान आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन जो प्रेस करें आज हम आपके सामने जो हैं वो भारती तिहास के तीस प्रशन लेकर आएं हैं ठीक है इंडियन हिस्टरी के 30 कोशन साइल लेकर आएं तो शुरू करते हैं इंडिया जी के वाला प्रशन भी हमने शुरू किया है तो जो लास्ट मौरे राजा था वो कौन था ठीक है अशोक बी व्रहदत सी संपराती डी नन अफ दीस इन में से कोई नहीं आखरी मौरे राजा कौन था आखरी मौरे समराट कौन था यह जितने भी आपको दिये गए हैं यह सब मौरे समराट है तो आपने चूज करना है अंसर देखते हैं तो जो लास्ट मौरे समराट था वो व्रहदत था ठीक है और व्रहदत जो था वो लास्ट मौरे समराठ था और उसका जो सेनापती था पुष्यमित्र सुंग उसने उसकी हत्या करके 185 BC में 185 BC में जो है वो सुंग राज्य की स्थापना की थी ठीक है पुष्यमित्र सुंग जो था वो ब्रामन था ठीक है तो आखरी मौरे समराठ जो था वो ब्रहदत था ठीक है और सबसे कौन था अशोका ठीक है अशोका था ग्रेट ठीक है उस सबसे फेमस मौरे समराड था फिर गौतम बुद पी महा माया किस वण्ष से थी ए लिच्वी बी कोलिय दी शाक्य आंसर देखते हैं ठीक है तो जो गौतम बुद की माता थी महा माया वह कोलिय वण्ष की थी ठीक है और उनका जो विवाह था वो शाक्यवंश के राजा सुदोदन से हुआ था तो जो गौतम बुद्ध थे वो शाक्यवंश के थे उनके पिता का नाम सुदोदन था और माता का नाम जो था वो महामाया था ठीक है और पुत्र का नाम राहुल ठीक है फिर जो नालंदा उनिवस् और ये भारत जो दो फेमस उन्वस्टियां है तक्षिला जो आप पाकिस्तान में है वर्तमान में और नालंदा ये दो प्राचीन भारत की फेमस उन्वस्टियां थी तो नालंदा विश्व विद्याले का विकास किसके काल में हुआ था A. चंदरगुप्त, B. सकंदगुप्त, C. कुमारगुप्त, D. समुदरगुप्त A. चंदरगुप्त, B. सकंदगुप्त, C. कुमारगुप्त, D. समुदरगुप्त तो अंसर है इसका नालंदा विश्व विद्यालय का विकास जो है वो कुमार गुप्त के काल में हुआ था ठीक है और कुमार गुप्त जो है वो गुप्त वंच के जो है राजा थे और चंद्रगुप्त विक्रमा दित्ते के बेटे थे आपने देखा होगा गुप्त वंच की जो अगर समय सान नहीं अगर वो देखें तो समुद्र गुप्त समुद्र गुप्त के बाद चंद्रगुप्त से जाता था फायान इनके तरवार में आया था ठीक है 406 AD के आसपास और उसके बाद फिर जो है वो कुमार गुप्त का टाइम आता तो कुमार गुप्त जो है इन्होंने नालंदा युनिवस्टी का जो है विकास में महत्वपुन योगदान दिया था ठीक है फिर बहुत धरम ज दूसरी संगती तीसरी संगती चोथी संगती एक तरह से सम्मेलन होते थे तो बहुत संगतिया यानि कि बहुत संगतिया थे तो पहला संगतिया फिर उसके बाद दूसरा संगतिया फिर तीसरा हुआ फिर चोथा हुआ ठीक है तो इस तरह के जो चार बहुत संगतिया है ठीक तो महायान और हिन यान में बहुत धर्म विभाजित कौन से संगती में हुआ था कौन से संभेलन में हुआ था एक तरह से तो जो चोथा संभेलन था ठीक है तो जो चोथा संभेलन था उसमें बहुत धर्म जो है और मुर्ती पूजा नहीं थी ठीक है तो ये अलग-अलग सेक्ट्स निकल पड़े थे ठीक है ये चौती बहुत संगती हुई थी 72 एडी में 72 इस्वी में हुई थी कश्मीर के कुंडलवन में ठीक है और इसके धेक्ष्टा वसुमित्र ने की थी ठीक है फिर नेक्स्ट कोशन मेगस्थनीज ने भारत के बारे में जो भी वर्णन किया है था अपनी कुस्तक में तो उसमें से कौन सी बात उसकी गलत जो उसने नहीं बोली थी भारत में प्रचूर मातरा में सोना, चांदी, तामबा और लोगा है ठीक है भारत में सू विवस्थित, जाती विवस्ता है भारत में अक्सर अकाल पड़ते हैं, डाइनोसियस ने भारत पे आकर्मिन किया है, तो ये कुछ स्टेटमेंट्स हैं जो मेगस्थनीज ने बोली हैं, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट उसने नहीं बोली थी अपनी पुस्तक, आपको पता है मेगस्थनीज की पुस्तक थी, वो मैं बाद में बात करेंगे उसके बारे में अंसर देखते हैं तो भारत में अक्सर अकाल पढ़ते हैं ये मेगस्तिनीस ने अपनी पुस्तक में कहीं नहीं लिखा था ठीक है तो जो मेगस्तिनीस की जो पुस्तक थी उसका नाम था इंडिका तो चंद्रगुप्त मौरे के दर्बार में आये था और उसने किताब लिखी थी इंडिका और उसमें ये सारी बातों का वंडन किया था लेकिन ये इसका वंडन नहीं किया था कि भारत में एकसर अकाल पड़ते हैं प्रें फिर सिंद्रुगाटी सब्ता के किस स्थान से अगनी वेधिकाएं ब्राप्त होई हैं काली बंगा जो है वो राजस्थान में है ठीक है तो काली बंगा जो है राजस्थान में है इस समय और यह सिंदुगाटी सबता का एक प्रमुक स्थान है मोहन जोदुरो और लोथल के साथ हडपा भी है वहां का एक फेमस स्थान ठीक है यहां से उटों की हडियां दिखाएं प्राप्त हुई है एक काली गुंगा से हुई है लोथल गुजरात में है यहाँ पर डॉक्याड जो है वो मिला था एक तरह से जो जहां पर समुदरी जहाज जो है वो आकर रुकते थे ठीक है बंदरगाहा और मोहंजोदूरों पाकिस्तान में है ठीक है अब आके आहेगा भी, तो लिश वी दोहित्र किसी कहा जाता है, A. शरीकुप्त, B. चंडरकुप्त फरस्ट, C. चंडरकुप्त सैकेंड D. समुधरकुप्त, अंसर देखते हैं, ठीक है, तो किस राजा को जो है लिछवी दोहित्र कहा जाता है तो यह समुद्रगुप्त को कहा जाता है ठीक है क्यों कहा जाता है वो मैं भी बताता हूं समुद्रगुप्त आपको पता है इसने जो समुद्रगुप्त है इसको भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है बहुत फेमस हुआ था ठीक है भार शंपारत के बारा राजाओं को भी उसने हरा है थे जो नौर्थ का था वो पूरा कभजा कर लिया था ठीक है इसको लिच्वी दोहित्र जो है वह क्यों कहा जाता है वो इसलिए कहा जाता था क्योंकि ये चंद्रगुप्त प्रथम का एक तो बेटा था ठीक है और वो चंद्रगुप्त की जो पतनी थी वो लिछवी राज कुमारी थी ठीक है तो इस कारण समुद्रगुप्त को लिछवी दोहित्र कहा जाता है अर्थात लिछवीयों की पुत गुआ से तरी स्मदृगुप्त को भार्त से नेपूलियन कहा जाता है महावेर स्वामी का जनम कब हुआ था पांसो चालिस बीसी यानि इसापूर्व, पांसो पचास बीसी यानि इसापूर्व, ठीक है, पांसो साथ बीसी या पांसो पच्पन बीसी, बीसी का मतलब जानते होंगे, बीसी का मतलब मैं आपको बता दूँ, एडी, इसे में दो हजार बीस एडी चल रहा है, एनो डॉमिन से भी 540 साल पहले 550 का मतलब है 2020 से भी 550 साल पहले ठीक है ये माइनस में चलता है ठीक है तो आंसर देखते है महावीर स्वामी का जो जनम है वो 540 इसापूरु में हुआ ठीक है कई बार इनकी डेट्स के बारे में confusion होती है लेकिन असरी चीज़ है कि महावीर स्वामी का जनम कहां पे हुआ था कुंडल ग्राम वैशाली में हुआ था कुंड ग्राम वैशाली में और पावापूरी में इनकी जो है वो मृत्य हुई थी ठीक है गौतम बुद्ध का जनम आपको पता है लुंबिनी में हुआ था ठीक है ग्यान कहां प्राप्त हुआ था ठीक है तो इस चार स्थान है बोध गया है ठीक है सारनाथ है तो सारनाथ में इनोंने पहला उपदेश दिया था बोध गया में इनको ग्यान प्राप्त हुआ था लुंबिनी में जो है वो गौतम बुद्ध क का jenenda हुआ था। ठीक है। और कुशी नगर में zo Email की मिर्तिय ती तही से चार स्थान चाराण है और महावीर स्वावी से इक दो स्थान है एक फूत जनम वह्सालिक के कुंदंग्राम में और मिर्तियू कहा कांपर हुई है मृत्यू जो है वो कहां पर हुई है वो पावापुरी में हुई है ठीक है फिर कोशन नमबर 9 हर्ष चरित की रचना किस ने की है तो हर्ष चरित की रचना जो है वो बानबट ने की है बानबट जो था वो हर्ष का दरबारी था दरबारी कभी कहलो आप राज कभी कहलो बानबट हर्ष वर्दन का राज कभी था और उसने एक फेमस नाटक की रचना भी है बहुत फेमस किताब है ये नाटक है कादमबरी तो कई भार कोशन भी पूछा जा था कादमरी किसन की रचना है तो यह बर्ण भट और उन्होंने हर्श के जीवन के उपर जो है ऐ वह बायोग्रफिय टाइप किताब लिखी थी जिसका नाम तो हर्ष चरित की रचना बान भैठने की है, साथी साथ कादंब्री भी बान भैठने लिका है, लेकिन हर्ष जो है, वो खुद बहुत अच्छा राइटर था, तीन किताबे इसने लिकिया, आप कमेंट बॉक्स में, जो हर्ष की तीन किताबे जो है, उनके नाम लिख सकते हैं बहुत फेमस राइटर था, हर्ष चरित, 606 जो AD के असपास जो ही राजा बना था, ठीक है, और इसने हर्ष वर्धन के नाम से जाना जाता था, वर्धन सामराज्य के अस्टैबलिश्मेंट किया था, फिर नंद बंश की स्थापना किस ने की थी, नंद बंश, ठीक है, ए महापदमनन्द, भी धनानन्द, सी शिशुनाग, डी कालाशोग, ए महापदमनन्द, भी धनानन्द, सी शिशुनाग, डी कालाशोग, तो नंद बंश की स्थापना जो है, वो महापदमननन्द ने की थी, ठीक है, और नंद बंश के जो आखरी राजा थे, वो कौन थे, नंदवंश की स्थापना 345 इसवी बीसी में महापदम नंद ने की थी 16 वर्ष तक राज किया था ठीक है इसे श्यत्रियों का विनाश करने वाला बताए गया और इसके जो लास्ट राजा थे वो धनानंद थे ठीक है जिनको गर्दी से उतार के जो है वो चंद्रगुप्त मौरे का फिर है मौरे वंश की स्थापना भी की थी उसने चंद्रगुप्त मौरे ने दनानंद को अठा के पर पहला राजा था महापदम नंद फिर है मोहमद गौरी ने पहली बार भारत पर अटैक कब किया एक ग्यारा सो बहत फेमस है तराइन की दो लड़ाईयां 1191 की तराइन का पहला युद मौहमद गौरी और प्रित्वीराज चोहान जिसमें प्रित्वीराज चोहान जीट गए थे और उन्हें मौहमद गौरी को माफ कर दिया था उसके इठीक एक साल बात ग्यारा सो बनवे में फिर से तराइन की दूसरी लड़ाई हुई जिसमें म मार्क प्रशस्त हो गया था ठीक है दिल्ली सल्तनत उसके ठीक 1192 में तराइन के दो युद्ध हुए थे और ठीक उसके चौदा साल बाद दिल्ली सल्तनत एस्टैबलिश होगी थी 1206 से लेके 1526 तक और उसके बाद फिर 1526 से लेके 1857 तक मुगल सामराज्य और फिर आपको पता ही है हिस्ट्री इस तरह से चलती है तो महमद गौरी जो है पहला अटैक उसने 1175 में किया था लेकिन वो ज्यादा कोई इफेक्टीव नहीं हो पाया था जब तक वो तरहाइन की इसने सेकेंड ड़ाई नहीं जीती थी इसको भारती थी आसकी बहुत महत्तपून ड़ाई माना जाता है तरहाइन का दूसरा युद्ध दिल्ली सल्तनत एस्टैबिलिश कर दी थी किसके काल में मुगल चित्रकला का स्वनकाल कहा जाता है जो मुगल मतलब एक तरह से जो पेंटिंग का गोल्डन पीरिड किसको कहा जाता है चित्रकला का गोल्डन पीरिड स्वनकाल किसको कहा जाता है अकबर के समय को जहांगीर के समय को सहा जहां के समय को या और इंजेब के समय को अंसर देख लेते हैं आं अच्टरकला का भी कहा जाता है, फिर किस सल्तनत का ली इन सल्तन मैंने कहा ना, दिल्ली सल्तनत एस्टैबलिश हो गया था, बारसो छे, घुलाम वन्ष की स्थापना, फिर खिलजी आए, तुगलक आए, इस तरह से जो है वो लास्ट, जो है वो लोधी थे, ठीक है बीच में स सायद आए, तो इस तरह से जो है दिल्ली सल्तनत एस्टैबलिश हो गया, तो किस सल्तनत काल के राजा ने अपने अमीरों के बीच, उसकी इजाजत के बिना दावतों, तेभारों को मनाने पर जो है रोक लगा दी थी, ठीक है, तो जैसे बल्बन है, पहले है फिरोशा इस से पहले था 1337 के असपास, अलावदीन खिल जी ये 1296 के असपास था, और बल्बन, ठीक है, इल्टुत्मिश के बाद बल्बन, ठीक है, गुलाव मंच के थे ये सारे, ठीक है, तो किस सल्तनत कालीन राजा ने अपने अमीरों के बीच, उसकी इजाजत के बिना दावतों तेवहारों को मनाने पर रोक लगा दी थी, ठीक है, तो ये बल्बन जो है, वो अलावदीन खिल जी और उससे भी पहले जो है, वो 1260 के आसपास का टाइम है, ठीक है, तो अंसर देखते हैं, तो ये अलावदीन खिल जी है, ठीक है, आपने पदवामत पिचर भी देखी ठीक है, जिसमें अलावदीन खिल जी का रोल जो है, वो रनबीर सिंग ने किया था, अलावदीन खिल जी ने है, अपने राज्य के जो विद्रहों को दबाने के लिए, ठीक है, तो अमीरों के बीच जो है, वो दावतों पर रोक लगा दी थी, और एक चीज बता दू मैं, अकबर और अलावदीन खिल जी, ये दो अनपड राजा थे, ठीक है, जिनने उनने बिलकुल भी पढ़ाई लिखाई नहीं किती, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हुए, ठीक है, इनके किये हुए काम जो है, वो इतियास में आज भी जो है, जो है फॉलू किये ठीक है अनसर देखते हैं, अनसर है नूर जहाँ, ठीक है, तो नूर जहाँ जो है, उनका असली नाम था महरू निशा, ये एक्चुली सेर अफगान की विद्वा थी, ठीक है, कई लोग तो ऐसा भी कहते हैं कि जहांगीर है, उसने मरवा दिया था शेर-फगान को महरू नि दी ठीक है तो फिर नूर जहां के नाम से जो है वो परसिद्धूई और आपको पता है जहांगीर और नूर जहां जो है 1622 में नूरपूर आए और नूरपूर जो नाम है वो नूर जहां के उपर ही पड़ा है कांगड़ा का नूरपूर ठीक है तो उसका असली नाम था महरू सबता दए सि उर्दू दे हिंदी तो अंसर देखते हैं अंसर जो है वो फार्सी अकबर नामा जो है वो फार्सी भाशा मे लिखा गया और आप सबको पता है कोशन ये जादा पूचा जाता है कि अकबर नामा लिखा किसने है तो अकबर नामा जो है वो अबुल फजल ने लिखा है ठीक है तो अबुल फजल की रचना है अकबर नामा ठीक है बहुत फेमस है Next question 1576 का यूद किस नाम से प्रसिद है 1576 का यूद जो है वो किस नाम से प्रसिद है अंसर देखते हैं ठीक है 1576 का जो युद्ध है वो हल्दी घाटी के युद्ध के नाम से फेमस है और हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था वो महाराना प्रताप और अकबर के बीच में हुआ था ठीक है तो अकबर और महाराना प्रताप के बीच में युद्ध हुआ था और उस युद्ध का नाम है हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में हुआ था तराइन के दोनों युद्ध की बात मैंने बता थी 1191 में 1192 में ठीक है प्रित्वीराज चोहान और मुहमद गौरी के बीच में हुआ था पहली में प्रित्वीराज चोहान जीता था दूसरे में मौमद गौरी पानीपत की तीन लडाईयां हुई है 1526 में पहली इस लडाई में जो है वो मुगल वंच की स्थापना हुई बावर ने इब्राहिम लोदी को हराया पानीपत की दूसरी लडाई जो है वो आ ठीक हो और एहमत ठाली के बीच में जो है वह हुई थी ठीक है मराध्य और एहमत ठाली स सत्रासुएक्षट तो शेत्र के जो युद्व हो हल्दीगाटी का युद्व है महाराना प्रताप और अक्बर के बीच में Speech नमें महमूद गजनवी आपको पता है मेहमूद गजण था ठीक है तो प्रोटल कितने अटैक कि हुए था एक हजार पच्चेस में उसने सोमनाथ मंदिर पर अटैक किया था तो उसने कुल कितने अटैक किये थे भारत पे ठीक है तो महमूद गजनवी के साथ भारत कौन आया था A. अलबरुनी, B. अमीर खुसरो, C. अबर इबन बदूता, D. इनमें से कोई नहीं तो अंसर देखते हैं तो महमूद गजनवी के साथ अलबरुनी आया था थेक है विदवान था ये बहुत बड़ा थेक है तो ये महमूद गजनवी के दरबार में था और भारत के आक्रमन के स से आया था यह कोशन बहुत बार पुछा जाता कि इबन बतूता जो है वो कहां से आया था तो मुरक्कों से आया था अफरीका के मुरक्कों से ठीक है next question इकताप्रथा ठीक है ये खतम किसने की शूरू किसने की अब आएगा भी answer में लेकिन खतम किसने की शूरू किसने की बुख अनसर देखते हैं ठीक है तो जो अलावदिन खिल जी था उसने जो है एक्ता प्रथा जो खतम की दक्कन को जीता था अलावदिन खिल जी ने पहला राजा था जिसने दक्कन भारत में एंट्री मारी थी अलावदिन खिल जी तो एक्ता प्रथा उसने खतम की थी और शुरू किस ने की थी वो की थी इल्तुत्मिशने एक्ताप्त्ता जो खतम की थी वो अलावतिन खेलजी ने की थी और इसको शुरू किया था इल्तुत्मिशने इल्तुत्मिशने ने कुत्व मिनार की लास्ट मंजिल भी बनाई है ठीक है कुतुब बुद्धी नैभक ने कुतुब मिनार का निर्मान शुरू करवाया था तीन चार मंजिले उसने बनवा दी थी लेकिन उसको फिनिश जो है वो लास्ट मंजिल जो है वो इल्थोतमिश ने बनवाई थी ठीक है गुलाव मंच के और इकता पर्था थी क्या इस यह खतम कर दी थी अलाव दिन खिल जी ने ठीक है जिसे शुरू किया था इल्थोतमिश ने फिर जीडी रोड जिसको ग्रेंट ट्रंक रोड कहा जाता है यह एक्शली पाकिस्तान के पेशावर से लेके और बंगलादेश कलकत्ता से होते वे दिल्ली से होते वे यह बंगला निर्मान की बात इसमें एक्जैक्ट कोशन यह बताए गया तो अकबर बी और एंजेप शीर्षा सूरी डी जहागीर अंसर देखते हैं तो जो जीटी रोड का निर्मान पुर्णर निर्मान लिख जो निर्मान किया वो शेर्षा सूरी ने किया है ठीक है और एक्शली जो वो मौरेकाल में बन चुका था लेकिन उसको उत्तरपत के नाम से जाना जाता था इसका सही तरीके से जो निर्मान है वो शेर्षा सूरी ने करवाया था ठीक है सड के आजम नाम रखा था उसने और परतमान में ग्रैंट ट्रंक रोड के नाम से फेमस है ठीक है अमरित्सर पिशावर से अमरिसर, अमरिसर से दिली, जिसको नैशनल हाईवे वन भी कहा जाता है, शाह जहां के मृत्यू कब हुई थी, A. 1658, B. 1660, C. 1662, D. 1666, आंसर देखने सी था, ठीक है, औरेंज जेव की जो मृत्यू है, जो उसके डैथ हुई थी, वो 1666 में हुई थी, Actually, औरेंज जेव ने जो है, वो अपने पिता, शाह जहां को कैद कर लिया था, 1658 में, ठीक है, और आठ साल बाद जेल में ही उनकी मृत्यू हुई थी, ठीक है, जो उत्रादिकार का युद्ध हुआ था, शाह जहां के चार बेटों में, ठीक है, जिसके जो चार बेटे थे, उ बाद में 1666 में शाह जहां के मृत्ती हुई, शाह जहां आपको सबको पता है, ताज महल का निर्मान किया था, शाह जहां ने, फिर है आधुनिक भारत के question, भारती राष्टी कॉंग्रेस का जो 1896 का अधिवेशन है, वो किसके लिए famous है, 1896, आपको पता ना, भारती राष् 1896 का अधिवेशन है, वो किसले famous था, पहली बार महाँ पर राष्टेगान गायगा था, यानि न était ञे शाम इन चान ब्रयुक्तonen को मुद्छ तो वो इसले पर पहले बार जो है वह राष्ट गीती की वन्दे मात्रम जौना नारka से लिया गया थे जो है वहां से लिया गया था और उसुम नाम क्या है आनंदमत ठीक है तो वंदे मात्रम जो है किस किताब से लिए गया है वो बंकिन चंडर्चतर जी की जो पन्यास है आनंदमत वहां से लिए गया है ठीक है और 1937 तक यैस को हम भारत का रास्टी गान ही पत्र वा गरा थे उस पर प्रतिबंदों को एक तरह से खतम किया था ए लॉर्ड विलियम बैंटिक, ब सर्चार्स मैंट केफे, डी लॉर्ड ओकलेंड, डी लॉर्ड ऐलनबरो अंसर देखते हैं, ठीक है, सर चार्स मैट काफे को भारती प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है, जो सर चार्स मैट काफे हैं, वो 1835 यहां 136 लिखा है, ठीक है, तो यह 1835 यह 1836 तक जो भारत के गवर्नर जनर्र रहे और इन्हों ने क्या किया तो जो प्रेस थी उसको बना जनर्र यह, ठीक है, इसलिए इनको हटा दिया गया, क्योंकि इन्होंने प्रेस से प्रतिबंद अठाया गया था, इसलिए इसको बहुत ही कम अब्दी के बाद अठा दिया गया था, भारत में पहली यूरोपियन बस्ती कि स्थान पर स्थापित कीगी, एक कोच्ची के फिर बकसर की लड़ाई इस्ट इंडिया कंपनी द्वारा किसके साथ लड़ी गई, ठीक है, बकसर की लड़ाई हम कहते हैं अंग्रेजों की किसके साथ हुई थी, बकसर जो है वो बंगाल में है, ए मीर कासिम, बी सादत अली खान सेकिंड, सी अलवर्दी खान, डी सिराज ठीक है, आंसर देखते हैं, तो बकसर की लड़ाई जो है वो मीर कासिम के साथ लड़ी गई थी, ठीक है, बकसर की लड़ाई जो है वो 1764 में हुई थी, ठीक है, और ये अंग्रेजों के और मीर कासिम के बीच में हुई थी, ठीक है, ब्रेटिश इंडिया कंपनी और मीर कास उसके साथ साथ आववद का नवाब और मुगल सम्राड श का कहां तीनों से मिलकर अंग्ले constrained कि ठीक है BUT वाफ की जो डाई में वह अंग्लेड़ायों की विजय हुई थी और इस जो लडाई में जो अंग्लेजयों का जो नरत्त्व किया था वह हेक्टर मुन्रो ने किया था और इस लडाई को इतिहास की जैसे मैं आपको दो लडाईयां बता रहा हूँ जाहें तीन लडाईयां में यान है अगर Establishment की बात करें दिल्ली सल्तनत किस लडाई के बाद Establish हुई भारत में अगर मुस्लिम सामराज्य कहें इसके बाद 1526 में पानिपत का पहला डाई है उसने दिल्ली सल्तनत को खतम करके मुगल सामराज्य के स्थापना की और 1764 का जो बकसर की लडाई है इसने भारत में अंग्रेज्जों की जड़े मजबूत की इस लडाई के बाद अंग्रेज जो है यहां पे राजनितिक शक्ती बन वे इसके बाद इन्होंने कभी पिछे मुड़ कर नहीं देखा 1747 तक तो अंग्रेज जो आए जिस लडाई ने इनको टाकतवर बनाया वो थी बकसर की लडाई इससे पहले 1757 में जो है वो सिराजु दौला के साथ एक लडाई भी वी थी ठीक है वो लडाई का नाव आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं वो कौन सी लडाई थी लेकिन उस लडाई का इतना महतव नहीं था जितना महतव बकसर की लडाई का था ठीक है 1764 में जिसमें तीन राजा थे मुगल समराट भी था अवत का नवाब भी था ठीक है और बंगाल का नवाब मीर कासिम भी था तीनों को हराय था अंग्रेजों ने ठीक है किस आंदोलन की शुरुआत जो है नमक कानून तोरने से हुई थी? किस आंदोलन की शुरुआत नमक कानून को तोरने से हुई थी? अंसर देखते हैं ठीक है जो नमक कानून तोड़ा गया था ना वो तोड़ा गया था सविने अवग्या आंदोलन Civil Disobedience Movement ठीक है महात्मा गांदी ने 12 मार्च 1930 को साबर मती से यात्रा शुरू की 379 लोग थे उनके साथ ठीक है छे अपरेल को जो है 1930 में नोने डंडी में जो है गुजरात के डंडी में नमक बना कर जो है ठीक है नमक कानून को तोड़ा था तो जो नमक कानून तोड़ा गया थ वो सभी नवग गया आंदोलन के दोरान तोड़ा गया था और गोल में समेलन हुए है ठीक है उसके बाद गोल में समेलन तीन गोल में समेलन हुए है ठीक है आप उनके नाम लिख सकते हो कि पहला किस साल हुआ दूसरा किस साल हुआ तीसरा किस साल हुआ फिर 1857 की जो क्रांत बनबरोग अंसर देखते हैं, जब 1857 की करांति हुई न तो उसके में लॉड कैनिंग जो है वो भारत के गवननर्र जैनल ते और लॉड कैनिंग को भारत का पहला वाइसराई भी कहा जाता है, ठीक है, तो ये 1856 से लेका 1862 तक भारत के गवननर्र जैनल थे, ठीक है लॉड कैन ठीक है और मेन रोल जो था वो सुभास चंद्र वोस और रास बिहारी बोस का था ठीक है तो इन्होंने इंडियन इंडिपेंडेंडेंस लीग और इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना जो है सिंगापूर में 1943 में की थी एक्चुली राज बिहारी बोस ने ही जो है वो इंडियानी इंडिपेंडनेस लीग की स्थापना की जिसको बाद में सुभास्चेंदर बोस ने उसका नाम बदल के इंडियान आशनल आर्मी जिसको बाजा दहित पोच का जाता वो रख दिया था ठीक है फिर है कांग्रेस के क जो लहोर अधिवेशन था उसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया ठीक है रावी नदी के किनारे हुआ था वैसे भी रावी नदी के किनारे ही लहोर बसा हुआ है चंबा भी रावी नदी के किनारे है और लहोर भी नदी के किनारे है तो 1929 का जो अधिव और पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया और साथी साथ फिर ये भी फैसला किया गया कि हर साल 26 जनवरी को हम स्वतंतरता दिवस के तौर पर मनाएंगे आपको याद होगा हमारा जो सविधान है वो 26 नमंबर को बनके तैयार हो गया था उननिचास को लेकिन हमने दो महिने बाद जो है उसके में जो फिचर्स हैं वो लागू किये 26 जनवरी 1950 को हमने अपना सविधान जो है लागू किया वो इसलिए लागू किया गया कि 15 गस्ट को तो हम सोतंतरता दिवस मनाते हैं क्योंकि हम 15 गस्ट को आजाद हुए थे लेकिन अजाद होने से पहले हम सोतंतरता दिवस का मनाते थे 1930 से लेकर 1947 तक हम अपना सोतंतरता दिवस जो है वो 26 जनुवरी को मनाते थे इसलिए फिर हमने फैसला किया कि हम जो 26 जनुरी को जब हमारा सविधान लागू होगा तो हम उसको सविधान रिपब्लिक डे के तौर पे जो है वो मनाएंगे ठीक है गणतंत्र दिवस के तौर पे और भारत गणतंत्र क्यों है जिस देश का हैड चुनावा होता है उस देश को रिपब्लिक कहा जाता है इंग्लेंड रिपब्लिक नहीं है क्योंकि वहां का हैड राजा है जपान रिपब्लिक नहीं है गणतंत्र नहीं है क्योंकि वहां का जो हैड है वो राजा है लेकिन अमेरिका रिपब्लिक है क्योंकि वहां का हैड वो राजा है चाइना वो इलेक्टिड है, चुना हुआ है, ना कि वंशान हो गयता, राजा है, ठीक है, अगर यहां राजा होता तो भारत रिपब्लिक नी होता, इसलिए हम रिप, ठीक है, फिर है वेदों की और लॉटो का नारा किस ने दिया, अंसर देखते हैं सिधा, तो वेदों की और लॉटो का नारा जो है, वो स्वामी दयानन सरस्वती ने दिया था, ठीक है, स्वामी दयानन सरस्वती ने अठार सो पिछत्तर में आरे समाज की स्थापना भी की थी, बॉम्बे में, संस्क्रित और वेदों के प्रखांड भी थे वो, और भारत में जो है, वेदों की जो छपाई का काम है, वो उन्हों नहीं शुरू करवाया था, और सबसे फेमस बोक जो है, उनकी सत्यार्थ प्रकाश है, ठीक है, सत्यार्थ प्रकाश, ठीक है, तो वेदों की और लॉटों का नारा जो है, वो स्वामी दयानन सर लॉर्ड विलिंग्टन भी लॉर्ड लिनलित को पले तो जो साइमन कमिशन एंवkan के टाइम में आया था उन्नी सो इरविन को थे पारट वाइसरा है और ग्रएशन की यूट किया गया और उसके अध्यक्षकों थे साइमन कमिशन के वो त्रैफोर्ड कृप्स थे ठीक है और उसके साथ मेंबर थे साथ के साथ मेंबर जो थे वो अंग्रेज थे और इसलिए साइमन को बैक का नारा लगाए गया था कि विरोध किया जा था कि सारे के सारे मेंबर आपने भारत के बारे में फैसला करना है लेकिन भारत के किसी सदस्य को शामिली नहीं किया गया, सारे के सारे आपने इसमें जो है ब्रेटिश सदस्य रख लिए, अंग्रेज रख लिए, ठीक है, और ये जो साइमन कमिशन है ये 1928 में यहाँ पर भारत में आया था, ठीक है, और साइमन गो बैक और आपको पता है फि ठीक है, वो इसका में इनकाम था, और उसके उसमें जो है वो सुधार के वो प्रस्तुत रने थे, तो धन्यवाद, थेंक्यू,